हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। Find the area of a right angle triangle, the radius of whose circumcircle measure 8 centimetre and altitude drawn to the hypotenuse measure 6 centimetre. कह रहा है कि राइट एंगल triangle का एरिया फाइंड आउट करना है और उस सरकम सर्कल की जो रेडियस है वो 8 सेंटीमीटर है और उस राइट एंगल triangle के hypotenuse पे एल्टीट्यूड ड्रॉन हुआ है जिसकी लेंथ जो है 6 सेंटीमीटर है, तो उस राइट एंगल triangle की एरिया क्या होगा। तो सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं सरकम सर्कल और राइट एंगल triangle के बारे में, ठीक है। तो देखो मान लेते हैं यहाँ पे देखना, यह हमारा क्या है, एक triangle है, ठीक है, triangle है, कोई भी एक triangle है। हम जानते हैं अगर triangle के सभी वर्टेक्स से जो सर्कल पास कर जाता है तो उस सर्कल को क्या कहते हैं हम, सरकम सर्कल कहते हैं। तो देखो ये स, ये जो होता है आपका सर्कल जो है triangle के सभी वर्टेक्स से पास हो जा रहा है, तो इस सर्कल को क्या कहेंगे हम, सरकम सर्कल कहेंगे, सरकम सरकम सर्कल कहेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो triangle की बात हुआ है वो आपका राइट एंगल triangle है, तो हमारा यह राइट एंगल triangle है, ठीक है। अब इस राइट एंगल triangle के सभी वर्टेक्स अगर जो सर्कल पास करता है उसे क्या कहते हैं, सरकम सर्कल कहते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कितना है, 90 डिग्री है। अब बोला है क्वेश्चन में कि जो सरकम सर्कल का जो सेंटर है, सेंटर वो उसका रेडियस है 8 सेंटीमीटर है। तो एक बात सुनो, एक बात सुनो, जो राइट एंगल triangle में क्या होता है, right angle in case of right angle triangle, right angle triangle case में क्या होता है कि जो सरकम सर्कल का जो सरकम सेंटर होता है वह इस hypotenuse के मिड पॉइंट पे लाई करता है, मतलब राइट एंगल triangle के hypotenuse के मिड पॉइंट पे लाई करता है। तो हमारा यह ए बी सी क्या है, एक राइट एंगल triangle है और इस सरकम सर्कल का जो सेंटर जो है वह राइट एंगल triangle के hypotenuse के मिड पॉइंट पे लाई करता है। तो कहीं यहाँ पे जो है यह हमारा क्या है, इसका सरकम सेंटर है, जिसे ओ से रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है। ओ से रिप्रेजेंट करें, सरकम सर्कल, सरकम सेंटर मिल गया। अब देखो इसमें रेडियस दिया है तो हमारा यह कितना हो गया, 8 हो गया और यह भी 8 हो गया। या दूसरे भाषा में आप यह भी कह सकते हो कि जो सरकम सर्कल का जो डायमीटर जो होता है वह राइट एंगल triangle का hypotenuse भी होता है, ठीक है। तो आपका जो बीसी जो है वह सरकम सर्कल का क्या होगा, डायमीटर भी होगा in case of right angle triangle. केवल राइट एंगल triangle में होगा कि राइट एंगल triangle का जो hypotenuse जो है वह क्या होगा, सरकम सर्कल का डायमीटर होगा, ठीक है।
और उसका सरकम सेंटर जो होता है वो लाई करता है कहाँ पे, hypotenuse के मिड पॉइंट पे, ठीक है। और इस पे क्या हुआ है, इस पे जो है, जो स-, जो hypotenuse है इस पे एक एल्टीट्यूड ड्रोन है, ठीक है, एल्टीट्यूड ड्रोन है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, तो एल्टीट्यूड दिया है कितना, 8 सेंटीमीटर दिया है, एट सेंटी, सिक्स सेंटीमीटर दिया है। तो देखो हम जानते हैं कि अगर किसी triangle का हमें बेस पता हो और उसका हाइट पता हो तो इजिली हम उस triangle की एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा बेस भी दिया है और उसका हाइट भी, that means altitude भी दिया हुआ है। तो इसके हेल्प से हम फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करेंगे, half of base into height करके इस, इस triangle की एरिया हम फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो area of right angle triangle, right angled triangle, triangle A B C, A B C क्या होगा, half of base into height होगा। तो हाफ ऑफ बेस क्या है, बेस यहाँ पे जो होता है वो बेस किसके इक्वल हो जाएगा, या आपका hypotenuse के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो बेस कितना है, 16 हो गया, 8 8 कितना 16 हो गया, इनटू हाइट क्या है 6 दिया है। तो देखो जब 2 से ये 16 कितना बार में, 8 बार में, तो आपका 8 इंटू 6 कितना हुआ, 48 हो गया, ठीक है। That means 48 square centimetre. तो area of right angle triangle कितना होगा, 48 स्क्वायर सेंटीमीटर होगा, ओके। तो प्लीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.